दोस्तों, मैं विकास आपके अपने YouTube channel Vikash online education में स्वागत करता हूं। तो चलिए आज हम लोग एक शानदार, जानदार और एक ज़बरदस्त सेशन देखते हैं, जो कि होगी SURFACE AREA AND VOLUME पर। NCERT के क्वेश्चनों को आज हम लोग सॉल्व करेंगे, जो कि होगी SURFACE AREA AND VOLUME पे पार्ट सेकंड और NCERT के क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे आता हुआ और, और इस देखिए SURFACE AREA AND VOLUME को सॉल्व करने के लिए हम लोग को इसका फिगर को बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर एक बार फिगर इसको समझ जाते हैं तो उसी जगह पे क्या हो जाएगा, इसका क्वेश्चन का हाफ सॉल्यूशन हो जाता है। तो क्या क्या गिवन है इसको हम लोग चलते समझते हैं, ठीक है। A medical capsule is in the shape of cylindrical with two hemisphere stuck to each ends, ठीक है। यहाँ पे क्या दिया हुआ है फिगर में, जैसे आप देख पा रहे हैं कि एक क्या है, कैप्सूल है, लेकिन इस कैप्सूल में क्या है, दो फिगर अटैच है। एक क्या है, एक है सिलिंड्रिकल पार्ट, ठीक है, और उसका दो साइड में क्या है, हेमिस्फेरिकल पार्ट यहाँ पे अटैच है। देखिए मैं इसको अलग कलर पेन से लिख के बताता हूँ कि कहाँ से कहाँ सिलिंड्रिकल पार्ट है और कहाँ। देखिए ये जो रेड पोर्शन है, ये रेड पोर्शन क्या हो जाएगा आपका, हेमिस्फेरिकल पार्ट हो जाएगा, ठीक है। ये रेड पोर्शन क्या हो जाएगा, हेमिस्फेरिकल पार्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ से भी रेड पोर्शन क्या हो जाएगा, हेमिस्फेरिकल पार्ट हो जाएगा, ठीक है, ठीक है ना। और ये ब्लैक वाला जो पार्ट है वो हम लोग का क्या हो जाएगा, ये हम लोग के पास में सिलिंड्रिकल पार्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये जो दिख रहा है, ठीक है, ये टोटली क्या हो जाएगा, सिलिंड्रिकल पार्ट हो जाएगा। तो टोटल एक कैप्सूल जो बना हुआ है वो कैसे है बना हुआ, दो हेमिस्फीयर और एक सिलिंड्रिकल पार्ट को अटैच करके। सिलिंड्रिकल का दोनों साइड में एक एक हेमिस्फीयर को ऐड किया गया है और ये क्या बन गया है, ये कैप्सूल बन गया है। तो टोटल हाइट कितना दिया हुआ है इस कैप्सूल का, टोटल हाइट 14 mm दिया हुआ है और डायमीटर कितना दिया हुआ है, 5 mm। तो देखिए डायमीटर दोनों के लिए क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। क्यों सेम होगा, क्योंकि दोनों का जो बेस है क्या है, वो सेम है। सिलेंडर का भी बेस सेम है और SURFACE AREA का, सॉरी यहाँ पे क्या, हेमिस्फीयर का भी बेस सेम है, इसलिए डायमीटर दोनों के लिए क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो चलिए हम लोग क्या लिखते हैं, डायमीटर।
Diameter of cone, cone नहीं हेमिस्फीयर, ठीक है, हेमिस्फीयर, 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 ठीक है, equal to diameter of cylinder, ठीक है। दोनों का डायमीटर कितना हो जाएगा, फाइव एम एम हो जाएगा। तो रेडियस क्या हो जाएगा, रेडियस फाइव बाई टू हो जाएगा, दोनों का तो सेम होगा ना, ठीक है, क्योंकि दोनों का बेस सेम है। अब क्या बोलता है कि फाइंड द SURFACE AREA, तो find the SURFACE AREA, total SURFACE AREA इस कैप्सूल का निकालने के लिए बोल रहा है। और हम लोग पहले से भी जानते हैं कि जब कभी भी दो फिगर आपस में अटैच होगा और टोटल SURFACE AREA को निकालने के लिए बोला जाएगा तो क्या करना होगा, दोनों फिगर का कर्व्ड SURFACE AREA को ऐड कर देना पड़ेगा, ठीक है। तो जब कर्व SURFACE AREA हम लोग ऐड करेंगे किसका, सिलेंडर का, तो फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच। तो सिलेंडर का हम लोग को हाइट चाहिए, ठीक है। तो हाइट ऑफ सिलेंडर हम लोग यहाँ पे निकालते हैं, हाइट ऑफ सिलेंडर कितना हो जाएगा, हाइट ऑफ सिलेंडर। देखिए टोटल हाइट में से अगर हेमिस्फीयर का रेडियस और इस हेमिस्फीयर का रेडियस को माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये हाइट ऑफ सिलेंडर निकल के आ जाएगा, आएगा ना, क्योंकि इसको रेडियस, रे, रेडियस भी एक तरह का यहाँ पे क्या हो जा रहा है, हाइट हो जा रहा है। तो total surface, total height, total height minus two into radius, radius of hemisphere, hemisphere, ठीक है। तो टोटल हाइट कितना हो जाएगा, फोर्टीन माइनस टू इंटू कितना हो जाएगा, रेडियस फाइव बाई टू। तो टू से टू कैंसिल आउट हो गया, तो फोर्टीन माइनस फाइव कितना हो जाएगा, नाइन मिलीमीटर, ठीक है। चलिए अब आते हैं total SURFACE AREA of capsule, capsule, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, कर्व्ड SURFACE AREA of क्या, cylinder plus curved SURFACE AREA of क्या हो जाएगा, क्या, हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर कितना हेमिस्फीयर है, टू हेमिस्फीयर है, ठीक है। टू से हम लोग इसको क्या कर देंगे, इंटू कर देंगे, तो क्या हो जाएगा two pi R H plus hemisphere के कितना होता है, two pi R square, curve SURFACE AREA दो को है, दो से इंटू कर देते हैं, ठीक है। तो टू और ये पाई और ये आर कॉमन निकल जाएगा, तो यहाँ से क्या बचेगा, H, two pi R common निकल चुका है, टू बचेगा और दो आर में आर निकल चुका है तो एक आर बच जाएगा। तो टू इंटू पाई का value twenty two by seven आ जाएगा, आर का वैल्यू फाइव बाई टू आ जाएगा, ठीक है। एच का वैल्यू हाइट कितना निकल के आया है, nine plus two into R कितना होगा, फाइव बाई टू हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से टू से टू कैंसिल, यहाँ से टू से टू कैंसिल, तो कितना हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा हम लोग पास में twenty two into five by seven, और ये होगा हम लोग का नाइन और फाइव कितना होता है, फोर्टीन, ठीक है, फोर्टीन, तो सेवन टू जा फोर्टीन, कितना होगा ट्वेंटी टू इंटू टेन, ठीक है। तो हम लोग का फाइनल आंसर जो होगा टू हंड्रेड ट्वेंटी मिलीमीटर स्क्वायर, ठीक है। चलिए इसको हम लोग अलग कलर पेन से लिख देते हैं ताकि दिक्कत ना हो। चलिए ये हो गया हम लोग का फाइनल आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता हुआ। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी हम लोग के सामने में आ चुका है और हम लोग इसका भी फिगर को ड्रॉ कर लेते हैं। चलिए गिवन लिखते हैं पहले, a tent in the shape of cylinder surmounted by a conical top, ठीक है। एक हम लोग के पास में क्या है ना, एक हम लोग के पास में सिलेंडर है, इस तरीके से क्या है, सिलेंडर है, ठीक है, सिलेंडर है, ठीक है। अब इसके ऊपर में क्या है, कोन है, ठीक है, कोन है। If the height and the diameter of the cylindrical part is 2.1, तो हाइट देखो सिलेंड्रिकल पार्ट का जो हाइट है वो क्या है, 2.1 है, ठीक है, मीटर। और जो डायमीटर होगा, डायमीटर कितना हो जाएगा, ठीक है, डायमीटर कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, ठीक है ना, डायमीटर कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे दोनों का डायमीटर क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, ठीक है। एंड स्लाइंट हाइट of the top ये कितना हो जाएगा? 2.8। तो ये हम लोग का 2.8 मीटर आ जाता है, ठीक है। तो दोनों के लिए डायमीटर क्या हो जाएगा? सेम हो जाएगा, क्योंकि दोनों का बेस सेम है। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखते हैं? Diameter, diameter equal to 4, तो radius equal to, radius equal to कितना होगा? 2 होगा ना, फोर बाई टू। और height of cylinder, height of cylinder कितना हो जाएगा? 2.1 मीटर। अब आते हैं स्लाइंट हाइट ऑफ कोन कितना आ जाएगा? इसका 2.8 मीटर आ जाएगा। देखिए डायमीटर दोनों के लिए सेम है, इसलिए हम एक ही बार लिखे हैं, ठीक है। चलिए अब आते हैं सॉल्यूशन में। सॉल्यूशन में अब देखिए इस टेंट को बनाने के लिए क्या लगा हुआ है? कैनवस लगा है, ठीक है। तो इस कैनवस का टोटल SURFACE AREA कितना होगा और उस टेंट को <clears throat> बनाने के लिए कितना खर्च आएगा, ठीक है। तो एक मीटर स्क्वायर में कितना खर्च आता है कैनवस का? 500 रुपीज। तो इस कैनवस को टोटल बनाने के लिए कितना खर्च आएगा? तो देखिए यहाँ पे टोटल SURFACE AREA ऑफ ये टेंट क्या करेंगे, यहाँ पे क्या क्या ज-, यहाँ पे जॉइंट है, एक है सिलेंड्रिकल पार्ट और एक है कॉनिकल पार्ट। तो जब कभी भी टोटल SURFACE AREA निकालने के लिए बोलेगा तो क्या करेंगे हम लोग, दोनों का कर्व SURFACE AREA को ऐड कर देते हैं, ठीक है। चलिए तो टोटल SURFACE AREA ऑफ क्या, टेंट, टेंट इक्वल टू क्या हो जाएगा, कर्व्ड SURFACE AREA ऑफ यहाँ पे cone plus curved SURFACE AREA of क्या हो जाएगा, सिलेंडर, ठीक है। तो curve SURFACE AREA of cone क्या होता है, पाई आर एल, और curve SURFACE AREA of cylinder क्या हो जाएगा, टू पाई आर एच। तो चलिए यहाँ से क्या कर लेते हैं हम लोग, पाई आर पाई आर कॉमन निकाल लेंगे, पाई आर कॉमन निकाल लेंगे तो क्या बचेगा, L plus pi R common निकाल लें तो यहाँ से टू एच बचेगा। तो पाई का वैल्यू जब तक से कुछ ना बोले ट्वेंटी टू बाई सेवन, और आर का वैल्यू कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, एल कितना हो जाएगा, 2.8 हो जाएगा, और यहाँ से टू इंटू एच, एच कितना है, हाइट कितना है, 2.1, ठीक है। तो चलिए twenty two into two by seven, यहाँ से आ जाएगा हम लोग का 2.8 प्लस यहाँ पे 4.2, ठीक है, 4.2।
चलिए साइलेंट कर दिया हूं, अब डिस्टर्ब नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, 22 into two divide by seven, यहाँ से कितना होगा देखिए 4 और 2 6 और 1 7, ठीक है, कितना हो जाएगा ये 7 7 कैंसिल आउट, तो 44 मीटर स्क्वायर हम लोग के पास में यहाँ पे आ जाता है। ये क्या है, टोटल SURFACE AREA. <clears throat> तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे कॉस्ट ऑफ कैनवस निकालते हैं। Cost of canvas 1 metre square में कितना होता है, 500 रुपीज ये लगता है, ठीक है। तो हम लोग के पास में कितना है, 44 मीटर स्क्वायर, तो क्या करेंगे 44 को यहाँ से 500 से इंटू कर देंगे, कितना हो जाएगा 22,000 रुपीज यहाँ पे आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको अलग कलर पेन से लिख लेते हैं। तो देखिए 44 मीटर स्क्वायर क्या आ जाएगा हम लोग का, ये आ जाता है total surface area of tent, और ये टेंट को बनाने के लिए कितना लगेगा, 22,000 रुपीज, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता हुआ, ठीक है। <clears throat> चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, इसको भी हम लोग फिगर ड्रॉ करेंगे सबसे पहले, और फिगर ड्रॉ करने के बाद हम लोग देखते हैं कि ये कैसे बनता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले यहाँ पे गिवन क्या, from a solid cylinder whose height is 2.4 centimetre and diameter is 1.4 centimetre. तो चलिए एक क्या करते हैं हम लोग यहाँ से एक सिलेंडर बना लेते हैं, ठीक है। एक सिलेंडर यहाँ से हम लोग बना लेते हैं, है ना। रफ स्केच ड्रॉ किया हूं, समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। इसका हाइट कितना हो जाएगा, इसका हाइट हो जाएगा हम लोग का 2.4 एंड डायमीटर कितना हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा हम लोग का 1.4, ठीक है। A conical cavity of the same height and the same radius is hollowed out, ठीक है। <clears throat> अब इस सिलेंडर से क्या काटा गया है, सेम हाइट का और सेम रेडियस का एक क्या काट लिया गया, से कोन काट लिया गया है, ठीक है। कोन को हॉलोड आउट कर लिया गया है, काट लिया गया है, ठीक है ना। तो बताइए find the total surface area of the remaining solid, ठीक है। तो काटने के बाद हम लोग के पास में कितना SURFACE AREA बचा उसको हम लोग यहाँ पे निकालने के लिए बोल रहा है। तो चलिए हम लोग अब क्या करते हैं, हम लोग निकाल लेते हैं, है ना। तो गिवन क्या क्या है, हाइट, हाइट ऑफ सिलेंडर कितना हो जाएगा 2.4 क्या सेंटीमीटर, डायमीटर देखिए जो दोनों के लिए होगा हम उसको एक ही बार लिखेंगे, ठीक है। डायमीटर कितना हो जाएगा 1.4, तो रेडियस कितना हो जाएगा, क्योंकि रेडियस दोनों का क्या होगा सेम हो जाएगा। क्यों सेम होगा, क्योंकि बेस सेम है, ठीक है, सेंटीमीटर, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे हम लोग को इसको सॉल्यूशन कर देना है। सॉल्यूशन तो क्या करेंगे हम लोग, total surface area, total surface area of remaining, remaining solid, solid, ठीक है। तो क्या होगा, जब कभी भी इस तरह के टोटल SURFACE AREA निकालना होगा तो जो भी फिगर अटैच है उसका कर्व SURFACE AREA को हम लोग ऐड कर देते हैं। तो क्या होगा, curved surface area of cone plus curved surface area of क्या, सिलेंडर, ठीक है। और ये क्या करते हैं हम लोग, बेस को भी ऐड करेंगे ना, क्योंकि यहाँ पे क्या है, बेस है, ठीक है, तो बेस, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर क्या होता है, curve surface area of cylinder क्या, कोन क्या होता है, pi R L plus curve surface area of cylinder क्या होता है, two pi R H plus base of area क्या हो जाएगा, किसी का भी बेस क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। लेकिन अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमको चाहिए स्लांट हाइट, तो ये हम लोग को निकाला हुआ नहीं है। तो चलिए अब हम लोग इसको निकाल लेते हैं। रेड पेन का यूज करते हैं ताकि ये डिफरेंट लगे थोड़ा और समझ में भी आए। तो फॉर्मूला आपको पता है, एल इक्वल टू क्या हो जाएगा, root under H square plus R square. और अगर ये एल निकालने के लिए नहीं पता है तो मेरा फर्स्ट वीडियो जा करके देखिए, जहाँ पे सिर्फ फॉर्मूला का ही एक सेशन लिया गया है और वहाँ पे ये क्लियर किया गया है डिटेल्स में कि ये जो ये कैसे हम लोग का एल निकालते हैं। तो चलिए अभी हम लोग फिलहाल एल को निकालते हैं। तो हाइट कितना है हम लोग के पास में, 24, ठीक है, और स्क्वायर रेडियस कितना हो जाएगा, 0.7, ठीक है, का स्क्वायर। अब देखिए इसको करना कुछ भी नहीं यहाँ पे, 2.4 को 24 मानिए, 24 का स्क्वायर 576 इजी हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पे 7 को जीरो पॉइंट सेवन को 7 मानिए तो 7 का स्क्वायर 49। अब यहाँ पे पॉइंट है तो पॉइंट लगा के जीरो लगा देते हैं ना। तो अब देखिए 576 और ये 49 कितना हो जाएगा, आ जाएगा 625। दो के बाद पॉइंट है, पॉइंट लगा देते हैं। इसका जब ये निकलेगा तो 2.5 फाइनल इसका निकल के आ जाएगा एल। स्क्वायर रूट से जब बाहर निकल के आएगा तो 2.5 ये निकल के आ जाएगा, ठीक है। चलिए पेन चेंज कर लेते हैं हम लोग। अब अब हम लोग इसका सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ से ये हो गया इधर डिफरेंट, ठीक है। तो अब ये पाई पाई पाई, चलिए यहाँ से हम लोग क्या निकाल लेते हैं, पाई। देखिए आर आर और ये आर, दोनों का आर क्या है, सेम है, ठीक है। यहाँ से क्या बच जाएगा, एल बच जाएगा, ठीक है। पाई आर कॉमन निकल गया तो टू एच बचेगा, तो यहाँ से क्या करेंगे हम लोग, टू एच बचेगा, और पाई आर स्क्वायर में पाई आर कॉमन निकल गया तो ये आर बचेगा। तो पाई का वैल्यू जब तक से कुछ ना बोला जाए twenty two by seven, R का वैल्यू कितना है जीरो पॉइंट सेवन, तो सेवन बाई टेन हम लोग इसको लिख सकते हैं, ठीक है। एल, एल कितना निकला, टू पॉइंट फाइव निकला, टू इंटू एच, हाइट कितना हो जाएगा, हाइट कितना निकला हुआ है हम लोग पास में, दिया हुआ है टू पॉइंट फोर, और ये आर, आर कितना हो जाएगा, आर हम लोग के पास में यहाँ पे जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है। तो सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो गया तो ट्वेंटी टू बाई टेन हो जाएगा। यहाँ से देखिए टू पॉइंट फाइव और ये कितना हो जाएगा फोर पॉइंट एट और ये कितना होगा जीरो पॉइंट सेवन। जब इसको टोटल को ऐड कीजिएगा तो ऐड करने से हम लोग के पास में कितना आ जाएगा, देखिए ऐड करने से हम लोग के पास में आता है, देखो यहाँ से ऐड करके भी दिखाते हैं, तो 2.5 फोर पॉइंट एट और ज़ीरो पॉइंट सेवन, ठीक है, थर्टीन और सेवन ट्वेंटी और ये कितना होगा, फोर टू सिक्स और वन एट, सिक्स और टू एट, तो एट आ जाएगा ना। तो ये हम लोग का one seventy six by ten, तो ये कितना होता है सेवनटीन पॉइंट सिक्स। तो इसको क्या बोलता है, ये क्वेश्चन में क्या ऑलरेडी बोल चुका है नियरेस्ट, तो नियरेस्ट हम लोग का कितना हो जाएगा एटीन कितना सेंटीमीटर स्क्वायर नियरेस्ट में आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसको हम लोग दूसरा कलर पेन से हम लोग बॉक्स में ला देते हैं ताकि समझ में आ जाएगा आप लोग को भी, ठीक है। ये हम लोग का आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आता हुआ, नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है हम लोग के सामने में। पेन सेलेक्ट कर लेते हैं, कलर सेलेक्ट कर लेते हैं और चलिए बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे गिवन क्या है, ठीक है। A wooden article was made by a scooping out of a hemisphere from each ends of the solid cylinder, ठीक है। एक फिगर यहाँ पे दिया हुआ है, फिगर तो समझ में आ रहा होगा कि देखिए ये क्या है, एक सिलेंडर है, ठीक है, है ना। जहां जहां मेरा पेन चल रहा है वो क्या है, एक सिलेंडर है। और इस सिलेंडर से दोनों साइड में क्या काट लिया गया है, एक हेमिस्फीयर को कट आउट किया गया है दोनों साइड से, देखिए काट दिया गया, ठीक है। अब इस हाइट ऑफ द सिलेंडर कितना है, हाइट ऑफ सिलेंडर कितना देके रखा हुआ है, हाइट ऑफ सिलेंडर ये टेन है, ठीक है। एंड इस base of the radius, radius कितना हो जाएगा, रेडियस जो है ये तुम्हारा कितना हो जाएगा, ये रेडियस, रेडियस हो जाएगा थ्री पॉइंट फाइव। तो find the total surface area of the article, तो कुछ भी तो नहीं है यहाँ पे। चलिए गिवन क्या है, height, height of cylinder, height of cylinder कितना है टेन सेंटीमीटर। रेडियस दोनों के लिए सेम हो जाएगा तो हम लोग इसको एक ही बार लिखते हैं, radius equal to three point five centimetre, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं सॉल्यूशन में। सॉल्यूशन में चलिए सॉल्यूशन में आते हैं। तो टोटल SURFACE AREA जब कभी निकालने के लिए बोलेगा तो जो फिगर में जितना भी फिगर अटैच है उसका कर्व SURFACE AREA को ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो टोटल SURFACE AREA ऑफ क्या, आर्टिकल, आर्टिकल तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, कर्व SURFACE AREA ऑफ क्या, सिलेंडर, Plus curved surface area of hemisphere hemisphere into two. Two क्यों? क्योंकि यहाँ पे टू है ना, ऊपर ऊपर एक और एक नीचे, ठीक है। चलिए curve surface area of cylinder ये क्या हो जाएगा? Curve surface area of cylinder यहाँ पे हम लोग के पास में टू पाई आर एच और यहाँ curve surface area of hemisphere क्या होगा? टू पाई आर स्क्वायर और यहाँ पे टू को है ना तो दो हम लोग यहाँ से कर लेते हैं इंटू। तो देखिए two pi r, two pi r, चलिए कॉमन निकाल देते हैं, टू पाई आर कॉमन निकाल दिया ना, ठीक है, कॉमन यहाँ से निकाल देते हैं। और अगर कॉमन नहीं भी निकालिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम लोग चलिए बनाते हैं, ठीक है। कॉमन निकालिएगा तो इजी हो जाता है, और अगर कॉमन नहीं भी निकाले तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस कैलकुलेशन में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। यहाँ पे टू आ जाएगा, पाई का value twenty two by seven आ जाएगा, आर, आर कितना है थ्री पॉइंट फाइव है, तो इसको हम लोग सेवन बाई टू लिख सकते हैं ना, क्योंकि सेवन सेवन कैंसिल करने में सुविधा होगा। और ये हाइट, हाइट कितना हो जाएगा, ये टेन हो जाएगा, ठीक है, plus two into pi, pi का value twenty two by seven into r, r कितना हो जाएगा, आर है थ्री पॉइंट फाइव, तो इसको सेवन बाई टू लिख सकते हैं, आर स्क्वायर, तो दो बार हम लोग इसको लिख दिए, इंटू क्या हो जाएगा टू, ठीक है। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो इसको हम लोग क्या करते हैं और एक बार लिख लेते हैं, यहाँ पे कैंसिल नहीं करते हैं ताकि आप लोग को पूरा डिटेल्स में समझ में आ जाए, ठीक है। Seven into ten divided by कितना हो जाएगा, सेवन इंटू टू, और ये रहा प्लस, ठीक है, two into twenty two into seven into seven into two divided by कितना हो जाएगा, seven into two into two. देखिए इसको हम लोग अलग कलर पेन से चूज करके इसमें कैंसल आउट करते हैं। देखिए सबसे पहले तो सेवन सेवन गया, टू से टू चला गया, टू से टू गया, ठीक है, यहाँ से टू से टू गया, सेवन से सेवन चला गया, तो कितना होगा यहाँ पे, देखिए ये होगा twenty two into ten plus यहाँ से ट्वेंटी टू इंटू सेवन, ये होगा टू हंड्रेड ट्वेंटी प्लस यहाँ पे सेवन टू जब फोर्टीन और वन फिफ्टीन, तो कितना आ जाएगा थ्री हंड्रेड सेवेंटी फोर, क्या आ जाएगा ये हम लोग का सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आंसर आ जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट की ओर चलते हैं। नेक्स्ट आज का सेशन हम लोग यहीं तक समाप्त करते हैं।